Good morning class, good morning to all of you. मैं जोगिंदर सिंह शेखावत आप सबका स्वागत करता हूं एक फिर एक बार फिर से इंजीनियर्स PLATFORM के यूट्यूब चैनल पर। आज की क्लास में अपन पढ़ने वाले एक बहुत ही बेसिक सा कंपोनेंट, एक बहुत छोटी सी चीज़ जो अपने को डेली लाइफ में हर जगह गो थ्रू करना पड़ता है। इलेक्ट्रिकल सर्किट की बात करूं तो भी चाहिए, डेली लाइफ की बात करूं तो भी, पंखे की मोटर में भी क्या है वहां पर भी अपन capacitor देखते हैं। तो आज की क्लास होने वाली है आपकी किसके ऊपर, ये सब दिख रहे होंगे आपको, जैसा कि थंबनेल में भी आपको क्लियर हो गया वो क्लास से पहले ही हम पढ़ने वाले हैं संधारित्र के बारे में, capacitor के बारे में क्या होता है उसका एक बेसिक इंट्रोडक्शन लेंगे। आज की क्लास में अपन capacitor को डिटेल से नहीं जा रहे हैं, हम बेसिक ऊपर ऊपर कितना कुछ capacitor में पूछा जा सकता है उनको पढ़ने वाले हैं। बड़ा ही इंफॉर्मेटिव होने वाला सेशन, तो फटाफट से अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा। अब अपन बात करते हैं कि एक capacitor बेसिकली है क्या, किसे कहते हैं अपन, क्या उसका गुण है, वो किस मायने में अलग है। तो इलेक्ट्रिकल सर्किट में मूल रूप से अगर मैं कहूँ तो कोई भी सर्किट एलिमेंट को, अवयव को दो कैटेगरी में बांटा जाता है। एक तो होते हैं या तो एक्टिव या होते हैं पैसिव, सक्रिय या अक्रिय। एक्टिव वो होते हैं जो किसकी तरह, सोर्स की तरह काम करें, जो सर्किट को इलेक्ट्रिकल एनर्जी दें, और पैसिव वो होते हैं जो सर्किट से एनर्जी ड्रॉ करें। वो बात अलग है कि किसी पैसिव अवयव में, अक्रिय अवयव में अगर अपन बात करें capacitor और इंडक्टर की, तो अगर एक बार वो चार्ज हो जाते हैं उसके बाद वो खुद भी एक सोर्स की तरह काम कर सकते हैं। एक चार्ज इंडक्टर और एक चार्ज capacitor, आवेशित संधारित्र और आवेशित आपका प्रेरक, ये दोनों भी किसकी तरह काम कर सकते हैं, एक एक्टिव सोर्स की तरह। एक बन जाता है करंट सोर्स, एक बन जाता है वोल्टेज सोर्स। तो ये वैसे सोर्स हैं, लेकिन कब, जब वो चार्ज्ड हों, जब वो आवेशित हों। और हमें जानते हैं कि एक्टिव उनको बोला जाता है जो बिना किसी शर्त के हमेशा किसकी तरह काम करें, एनर्जी डिलीवर करें। तो आप कहेंगे ये तो किसी शर्त पर कर रहे हैं कि अगर इनको पहले चार्ज किया गया है तो ये किसकी तरह काम करेंगे, आपके सोर्स की तरह। इसका मतलब अपन अगर कभी प्रश्न आता है कि पैसिव पैरामीटर में एक एग्जाम्पल कौन है, तो अपन कहेंगे प्रतिरोध, संधारित्र और प्रेरक, आर एल सी तीनों किसके उदाहरण है, आप कहेंगे एक पैसिव एलिमेंट के। अब इतना क्लियर हुआ। अब पैसिव एलिमेंट हर एक सर्किट में का जो एनर्जी ड्रॉ करते हैं उसकी जगह आर एल सी ये तीन कंपोनेंट या इन तीनों का combination यही इस्तेमाल किया जाता है। तो आज की क्लास अपनी होने वाली किसके ऊपर, capacitor के ऊपर। बड़ा ही बेसिक और छोटी-छोटी चीजें अपन स्टडी करेंगे। चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं फिर capacitor. जैसा आप देख रहे हैं अलग-अलग डिजाइन में बहुत सारे मटीरियल स्पेसिफिक भी है, अलग-अलग विद्युत रोधी पदार्थ का अपन जिस भी पदार्थ को यूज कर लेंगे डाइइलेक्ट्रिक को किन्हीं दो प्लेटों के मध्य, वही नाम उसके लिए रख दिया जाएगा। इसलिए बहुत सारी शेप में, अलग-अलग आकृति में और अलग-अलग पदार्थ के आधार पर, गुणों के आधार पर अलग-अलग रेंज में इनको बनाया जाता है। जैसा उपयोग उसके अनुसार अपन क्या करते हैं, इनका निर्माण करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। देखिए सबसे पहले अपन यहाँ पे कह सकते हैं कि एक बेसिक capacitor है क्या। तो अगर आप इस डायग्राम को ध्यान से देखें तो यहाँ पर अपने को दो प्लेट्स दिख रही हैं। देखिए मैंने दो सरफेस बनाई हैं, ये दोनों ही धात्विक सतहें यानी मेटेलिक सरफेस है, मेटल की सरफेस है। दो धात्विक प्लेटें या दो सतह के बीच में आपको ये जो यहाँ पे एक डाइलेक्ट्रिक दिख रहा है, पराविद्युत दिख रहा है, आप कहेंगे बस इसी चीज को अपन क्या कहते हैं, एक capacitor कहते हैं। यानी प्रकृति में हम कहीं पर भी कैपेसिटेंस की बात कर सकते हैं, बस होना क्या चाहिए, दो चालक सतह जिन्हें किसी पराविद्युत माध्यम से पृथक किया गया हो। अगर मैं सबसे ही सिंपल एग्जांपल आपको दूं तो आप, आप डेली लाइफ में ट्रांसमिशन लाइन देखते हैं, क्या जा रहे हैं, दो कंडक्टर जा रहे हैं, दोनों कैसे हैं, चालक हैं, कंडक्टिंग है, और बीच में क्या है अपने पास, एयर है। तो आप कहेंगे दोनों चालक सतह के बीच में क्या आ गई, एयर आ गई, तो अपन कह सकते हैं वो किसकी तरह काम कर रहा है, लाइन संधारित्र, यानी लाइन की धारिता हो गई, लाइन कैपेसिटेंस बन गया। अगर मैं बात करूं अंडरग्राउंड केबल की, तो अंडरग्राउंड केबल में क्या होता है बताओ, केबल के अंदर अगर मल्टी कोर केबल है, अगर मैं कहूं एक से ज्यादा कोर है तो क्या होगा कि नहीं, दो कोर के बीच में क्या आता है, इंसुलेशन, तो वो किसकी तरह काम करेगा बताइए, फिर से एक capacitor बन गया, कोर टू कोर कैपेसिटेंस कहते हैं। या सिंगल कोर भी अगर है तो एक कोर जा रहा है, उसके ऊपर क्या है, इंसुलेशन, और वो फाइनली कहाँ है, आप कहेंगे ग्राउंड के रेफरेंस में तो है ही, तो आप कहेंगे कोर और धात्विक सतह दूसरी उसके ऊपर होती है मेटेलिक शीट, जो धात्विक आवरण लगाते हैं। अंडरग्राउंड केबल की बनावट में पढ़ते हैं ना अपन, कोर आता है, फिर इंसुलेशन आता है, फिर उस पर एक धात्विक आवरण आता है, तो आप कहेंगे उनके बीच में भी आ गया तो क्या बन जाएगा, कोर टू अर्थ कैपेसिटेंस। तो कहीं पर भी दो चालक सतह जिन्हें किसी पराविद्युत माध्यम से पृथक किया गया है वो किसकी तरह काम करता है, संधारित्र की तरह काम करता है। देखिए लिखा भी अपन इसी तरह से कि पराविद्युत माध्यम से पृथक की गई दो चालक सतह जिनमें विद्युत धारण की क्षमता हो। मूल बात क्या है, अगर ऐसा है तो वो करता क्या है, वो अपनी प्लेटों के सापेक्ष एक चार्ज को स्टोर करता है, विद्युत क्षेत्र में एक आवेश या एक ऊर्जा को संग्रहित करता है। तो जिसमें ये प्रॉपर्टी हो उसे अपन क्या कहते हैं, उसे संधारित्र कहते हैं। अब आता है हम संधारित्र तो एलिमेंट की बात करें, capacitor तो एलिमेंट है, हम अक्सर यूज करते हैं फैरेड में इसका मान जो कि होती है धारिता। अब वो क्या है, अगर उसकी परिभाषा कोई पूछे तो आप कहेंगे the property of, the property of यानी कि द जो गुण है किसका, किसी संधारित्र का, किस चीज का, आवेश को धारण करने का, उस गुण को क्या नाम दिया गया, संधारित्र की धारिता यानी कैपेसिटेंस ऑफ capacitor. देख रखा अपन ने कि किसी संधारित्र के विद्युत धारण यानी कि स्टोर करना, उसको संग्रहित करना, कि इस गुण को क्या बोला जाता है, धारिता का। तो जितना ज्यादा जितना ज्यादा किसी की कैपेसिटेंस होगी उसमें उतना ही ये विद्युत धारण का गुण भी क्या होगा, भी ज्यादा होगा। तो एक बेसिक इंट्रोडक्शन अपन कह सकते हैं। कभी कोई पूछे capacitor क्या है तो आप इतना सा बोलेंगे, दो चालक सतह जिनके बीच किसी पराविद्युत माध्यम से उनको पृथक किया गया, वो किसकी तरह काम करता है, टू टर्मिनल capacitor की तरह काम करता है जिसमें विद्युत धारण का गुण हो। अब दो चालक सतह दूरी दूरी पर, बहुत दूर रख दी, बीच में एयर है, तो फिर डिपेंड करेगा ना कि दूरी कितनी है उनके बीच में, क्योंकि दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो जितना इनका मान बढ़ जाएगा, डिस्टेंस बढ़ जाएगी प्लेटों के बीच में, उतना उसकी धारिता कम हो जाएगी। चाहे कितना ही अच्छा डाइलेक्ट्रिक रख रखा अपन ने, लेकिन उन पर भी तो निर्भर करेगा कितनी दूरी पर रखी गई। ठीक है, तो एक बेसिक अपन कह सकते हैं एक कंस्ट्रक्शन में ये एक capacitor है अपना। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट जो है, अपन कहते हैं किसी भी capacitor का अगर इंट्रोडक्शन अपन बोलें तो उसको पहचानने के लिए एक चीज अपन बार बार अपन ये कहते हैं दो चालक सतह जिनके बीच में पराविद्युत माध्यम हो, तो फिर उसके बाद किया क्या जाता है अगर उसे किसी विद्युत क्षेत्र में रख दें, जैसे किसी कॉइल के लिए कहा क्या जाता है, कुंडली, कुछ घेरों की कुछ कुंडली जिसमें कोई धारा बह रही है, उसे किया क्या जाता है, किसी चुंबकीय क्षेत्र में रख दिया जाए। तो मतलब हमेशा किसी फील्ड में रखने पर उस पर क्या प्रभाव आया वही उसके गुण को दर्शाता है। जैसा कि अपन देखें तो मैंने यहाँ पे एक इंट्रोडक्टरी चार्ज, हमेशा अपन जैसे ओम्स लॉ पढ़ते थे, याद करो ओम के नियम में क्या बोला जाता है, किसी परिपथ या किसी प्रतिरोध में प्रवाहित धारा उसके सापेक्ष आरोपित विभवांतर के क्या होती है, समानुपाती होती है। आई समानुपाती वी बोल दूं, या अगर वी समानुपाती आई बोलना है तो मैं कहता हूं अगर लगाए गए सोर्स के वोल्टेज के समानुपाती धारा बहती है, तो दोनों तरीकों से बोला जाता है, कोई गलत नहीं है, आप ध्यान रखिए। यहां पर भी अपन उसी तरह से बोलते हैं, ध्यान से सुनिए। किसी capacitor को जब हम किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया, उसके थ्रू उस इलेक्ट्रिक फील्ड में रखे होने पर, विद्युत क्षेत्र में रखे होने पर उसकी प्लेटों पर जब उसे किसी फील्ड के सापेक्ष लगाते हैं अपन, ऐसा कह सकते हैं अगर सोर्स फील्ड रहा होता तो क्या होता, उसकी प्लेटों पर एक आवेश संग्रहित होता। होता क्या बेसिकली, आप कहते हैं पॉजिटिव प्लेट, सबसे पहले पॉजिटिव से जोड़ा तो आप कहेंगे इस पर पॉजिटिव चार्ज आता है, इसके ऑपोजिट चार्ज अंदर की सरफेस पे आता है। यहाँ पे मान लीजिए इसके ऑपोजिट, यहाँ पे ये इसके ऑपोजिट चार्ज यहाँ डिलीवर करे, समझना इसको अच्छे से। अगर ये पॉजिटिव था और नेगेटिव अगर ये यहाँ पे अपन कहें, इस पॉजिटिव के कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ पर इसके नेगेटिव चार्ज आए, ये यहाँ से यहाँ तक इस विद्युत क्षेत्र में एप्सिलॉन के मोड से पहुंचे, तो आप कहेंगे इसके कॉरस्पॉन्डिंग क्या होगा, यही चार्ज यहाँ पे मिलता है। अब इसके ऑपोजिट चार्ज, इस नेगेटिव का विपरीत चार्ज यहाँ पे आता है, लेकिन इस प्लेट को हमेशा क्या किया जाता है, ग्राउंड कर दिया जाता है। तो आप कहेंगे ये सारा का सारा सतह वाला चार्ज किसमें चला जाएगा, अर्थ में। तो कुल मिला के फंडामेंटली बोलिए कि यहाँ पर इस प्लेट पर कितना रह गया, प्लस क्यू, इस पे क्या रह गया, प्लस क्यू, और इस प्लेट पे कितना रह गया, आप कहेंगे माइनस क्यू। तो आप कहेंगे एक धनावेश और एक ऋणावेश। तो इस एक प्लेट पॉजिटिवली चार्ज और एक प्लेट नेगेटिवली चार्ज हो जाती है। तो आप कहेंगे पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ आप बोल सकते हैं ना, इस तरह से क्या लगता है कि विद्युत क्षेत्र का निर्माण होता है। क्या होता है, एक विद्युत क्षेत्र स्थापित होता है प्लेटों के इन बिटवीन। इस विद्युत क्षेत्र में कौन रखा है, ये पराविद्युत पदार्थ रखा है, अंदर पदार्थ रखा है। किसी पदार्थ का विद्युत क्षेत्र में रखे होने पर उसका पोलराइजेशन हो जाता है, ध्रुवण हो जाता है, जिसकी वजह से अपन कह सकते हैं कि इस मटेरियल की गुण के कारण इसमें एक ऊर्जा संग्रहित होती है, प्लेटों पर आने वाले आवेश के कारण एक संग्रहित होती है। अब सोचो जरा, एक है पॉजिटिव प्लेट, एक नेगेटिव प्लेट पर एक धनावेश एक ऋणावेशित, तो हमेशा एक पोटेंशियल भी तो आएगा। तो आप कहते हैं इनके समानुपाती ही, इस आवेश के गुण के समानुपाती ही इनके सिरों पर एक वोल्टेज आता है, जिसे अपन उस capacitor के सापेक्ष चार्जिंग या टर्मिनल वोल्टेज बोलते हैं। तो क्या ऐसा कहा जा सकता है कि ये आवेश जो आता है, ये प्लेटों पर जो आवेश आता है वो सीधा किसके प्रोपोर्शन होता है, किसके प्रोपोर्शन होता है, क्यू समानुपाती वी, यानी कितना वोल्टेज मिलेगा मुझे उसके सापेक्ष। अगर मैं ये प्रोपोर्शनलिटी हटाऊं तो यहाँ पर समानुपात हटाने पर Q बराबर क्या लिखा अपन ने, CV, और इस CV में जो अपने को ये C दिख रहा है जो कि Q अपॉन V का एक अनुपात, Q बटा V को प्रदर्शित करता है, कौन? यही जो आपको C दिख रहा है, इसे हम इस संधारित्र की क्या कहते हैं, धारिता कहते हैं। इसे अपन उसकी कैपेसिटेंस कहा जाता है। तो कुल मिला के ये कह सकते हैं। और कैसे दिखाएंगे, सिंबल की अगर बात करूं तो किसी भी capacitor का बेसिक सिंबल यही होता है, दो प्लेट्स जिनके बीच में पराविद्युत पदार्थ है, तो एक पैरेलल प्लेट मोस्टली इसे दिखाया जाता है। अब ऐसा नहीं है कि हमेशा इसे पैरेलल ही बनाते हैं, नहीं, ऐसा कहाँ होता है। अगर मैं बात कर रहा हूँ केबल की, तो केबल में अंदर की लेयर कोर है, फिर बाहर एक धात्विक आवरण है, तो ये तो सर्कुलर बन रहा है ना। इसी तरह से अपन कहेंगे स्फेरिकल भी बना सकते हैं, सिलेंड्रिकल भी बना सकते हैं, बेलनाकार, गोलीय, या फिर आप कहेंगे जिस शेप में चाहें वैसे कैपेसिटेंस बनाया जा सकता है। बस करना क्या है, दो चालक सतह जिन्हें पराविद्युत माध्यम से पृथक किया गया। तो बात समझ में आ गई होगी capacitor क्या है और किसे अपन कह रहे हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये तो ही अपनी किससे रिलेटेड बात कि कैपेसिटेंस में बेसिकली क्या यूज करना है। अब यहाँ पे देखिए, मैंने जो लिखा था Q इक्वल टू सी वी से, Q इक्वल टू सी वी से अपने पास क्या निकल के आया, अपने पास आया C। अब ये C इसकी क्या है, धारिता है, और C की वैल्यू जो है वो किस में पढ़ी जाती है, फैरेड में। तो अब यहाँ से एक चीज नहीं सीखते अपन कि अगर मुझे कोई यूनिट की बात करेगा, इकाई की बात करेगा, तो मैं क्या कहूँगा, इकाई क्या होता है बताओ, इसकी इकाई हो गई भाई फैरेड। क्या हो गई, फैरेड। लेकिन एक दूसरी इकाई भी तो बन सकती है, बताइए वो फैरेड किसके तुल्य होगा, जरा देखो ध्यान से। यहां से C को क्या लिख सकता हूं, बोलो C किसके बराबर दिख रहा है, यहां से क्या लिख सकता हूं, C बराबर किसके दिख रहा है, Q बटा V। अब बताइए ऐसा ही मात्रक में अगर Q की बात करूं तो क्या होता है, कुलम, और V क्या होता है, वोल्ट। इसका मतलब क्या हुआ, मैं ये कह सकता हूं कि फैरेड के साथ साथ इसकी दूसरी इकाई कौन सी होगी भाई, इसकी दूसरी इकाई कुलम प्रति वोल्ट भी तो होगी। बोलो फटाफट, क्या इसकी इकाई कुलम पर वोल्ट नहीं होगी? वो भी इसकी इकाई होगी। सो कुलम पर वोल्ट या फिर फैरेड, ये दोनों एक दूसरे के तुल्य हैं। अब एक फैरेड बड़ा, एक बड़ी इकाई होती है, वन फैरेड एक बड़ा मान होता है, इतने मान में संधारित्र अपन बहुत कम बनाते हैं, बहुत कम कम यूनिट के लिए बनाया जाता है। तो अक्सर अपन इस फैरेड को आपने देखा होगा कैसे दिखता है, ये कभी आपको माइक्रो फैरेड में दिखेगा, कभी आपको पिको फैरेड में दिखेगा, कभी मिली फैरेड में दिखेगा। जानते हैं अपन अगर मिली यूज कर रहा है तो इसका मतलब कितना हो गया, दस की घात माइनस तीन, माइक्रो यूज कर रहा है दस की घात माइनस छः, पिको यूज कर रहा है तो दस की घात माइनस बारह। तो आप कह सकते हैं एक फैरेड का इतना हुआ हिस्सा है। तो कुल मिला के इस तरह से अलग अलग मान के धारिता पे संधारित्र बनाया जाता है। ये एक capacitor अपन ने शो कर रखा है, टू टर्मिनल capacitor को दिखाया गया। ठीक है, तो बेसिक समझ में आ गया होगा क्या कहना चाह रहे हैं। तो यूनिट डिस्कस कर ली, परिभाषा डिस्कस कर ली, एक बेसिक फॉर्मूला डिस्कस कर लिया। आगे बढ़ते हैं अगली स्लाइड पे। देखिए इस बार मैंने उस पैरेलल प्लेट capacitor को दिखाया। तो जब कभी कुछ बोला नहीं जाए ना कि गोलीय है कि सर्कुलर, सर्कुलर है या स्पेरिकल है, बेलनाकार है, किस तरह का संधारित्र है, कुछ कहा नहीं जाए तो अपन हमेशा बाय डिफॉल्ट ये मान के चलते हैं कि वो क्या है, पैरेलल प्लेट capacitor है, समांतर प्लेट संधारित्र है। कैसे देखो, अगर कुछ नहीं कहा गया तो मैं ये कहूंगा कि वो क्या है, वो क्या है? पैरेलल प्लेट capacitor. ठीक, अब देखिए पैरेलल प्लेट capacitor में क्या एक्सप्लेन कर सकता हूं। पैरेलल प्लेट capacitor अभी भी पढ़ के आया था, अपन उसी आधार पे बोलेंगे। आपको दिख रहा होगा ये रहा एक प्लेट है, तो प्लेट जो है उसका क्षेत्रफल क्या है, समरूप लिया मैंने, बराबर अलग अलग मोटाई में भी लगा सकता हूँ, हाफ हाफ भी ले सकता हूँ। कई एप्लीकेशन होते हैं, जब डिटेलिंग से अपन पढ़ेंगे तब बात करेंगे। आज हम इंट्रोडक्टरी capacitor की बात करने वाले, एक, एक capacitor के बारे में छोटी छोटी सारी बात है। अब मैंने कहा यहाँ पे दो प्लेट्स दिख रही हैं आपको, ये और ये प्लेट। इन प्लेटों का क्षेत्रफल कितना दे रखा है, ए मीटर स्क्वायर। प्लेटों का क्षेत्रफल हो गया ए मीटर स्क्वायर। प्लेटों के बीच की डिस्टेंस कितनी अपने को दे रखी है, डी मीटर। डी मीटर की डिस्टेंस पर दोनों प्लेटें हैं। और अंदर जो ये भरा मटेरियल है, ये इसका पराविद्युतांक जो है उसका, इसके पराविद्युतांक बोल दूं या फिर इसको विद्युतशीलता कह दूं, इसकी परमिटिविटी जो है ये किसके बराबर है, ये है अपसाइलन। इसे अपन अपसाइलन से शो करते हैं। विद्युतशीलता किसमें होती है, जरा फटाफट से मुझे मात्रक बताइए, याद होगा किसमें होती है, बोलो, बोलिए बोलिए बोलिए, किसमें लेंगे, फैरेड पर मीटर। किसके अंदर होती है ये? ये होती है फैरेड पर मीटर में। इसी के समतुल्य या फिर इसके जैसा एक टर्म अपन किसमें पढ़ते हैं, चुंबकीय क्षेत्र में पढ़ते हैं। वहां पे याद करो अपन म्यू यूज करते थे, जिसे अपन चुंबकशीलता कहते थे। ये है परमिटिविटी, विद्युतशीलता, वो होता है चुंबकशीलता, यानी कि क्या नाम था उसका, परमिबिलिटी। उसका यूनिट किसमें होता था, वो होता था हेनरी प्रति मीटर में। तो याद रखना बड़ा आसान है कि विद्युतशीलता विद्युत क्षेत्र से संबंधित, विद्युत क्षेत्र कहाँ आता है, किसी संधारित्र की प्लेटों पर ही आ सकता है, प्लस माइनस के कॉरेस्पॉन्डिंग। तो capacitor से याद रख लो फेरेड, फेरेड पर मीटर। और चुंबकशीलता कहाँ आती है, कॉइल में आएगी, और कॉइल किस में मापा जाता है, हेनरी में। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, हेनरी पर मीटर। इस तरह से अपन रिलेट कर सकते हैं दोनों को। चलिए, ए क्षेत्रफल की दो प्लेटों के बीच में डी दूरी है और अपसाइलन पदार्थ उसमें भरा गया है। तो आप कहेंगे अगर मैं इस पर, अगर मैं इसकी कैपेसिटेंस की बात करूं तो वो किस किस तरह से बदलती है। तो हमेशा इसके सापेक्ष जो धारिता होती है, उस धारिता के लिए कहा जाता है कि वो धारिता सीधा प्लेटों के क्षेत्रफल के समानुपाती होगी। पता भी अपने को जितना प्लेट का एरिया ज्यादा होगा उतना ही चार्ज उसके सापेक्ष आएगा ज्यादा। क्लियर। दूसरा ये कहा जाता है कि प्लेटों के बीच की दूरी जितनी कम होगी, जितनी कम डिस्टेंस होगी, उतना ही ज्यादा कलेक्टिवली उनके बीच में आपका कैपेसिटेंस प्रभावी होगा। अगर मैं दूरी बढ़ाए जाऊंगा, बताइए डिस्टेंस बढ़ रही है, तो उसकी गुण एक दूसरे के विद्युत क्षेत्र क्षीण भी तो होगा उसके सापेक्ष वितरित होकर, इसलिए अपन कहते हैं दूरी के व्युत्क्रमानुपाती। और जो पदार्थ भरा है उसके तो गुण के समानुपाती होना ही है, तो आप कहेंगे सी समानुपाती किसके, अपसाइलन। तो एक तरह से इन तीनों को कलेक्टिवली अगर बोलें तो अपने पास फॉर्मूला क्या निकल के आ गया, यानी तीनों की गुण पता चल गए, एरिया ज्यादा होगा तो क्षेत्रफल ज्यादा, दूरी कम होगी तो धारिता ज्यादा, और परावृतांक ज्यादा होगा तो धारिता ज्यादा। तो यहाँ से निकल के आया सी बराबर अपसाइलन ए बाई डी। बहुत छोटे छोटे प्रश्न आते हैं, आपको सारे मान दिए रहेंगे और वैल्यू लिख के निकालना होगा। ये तो एक फॉर्मूला हो गया। अब ये जो अपसाइलन है, इसे, ये किसी पदार्थ का गुण है, अभी अपन ने परावैद्युतांक लिखा है, इसे रिलेटिवली भी निकाला जाता है वायु के सापेक्ष। किसके सापेक्ष, एयर के सापेक्ष। तो अगर मैं इसकी एयर के सापेक्ष वैल्यू की बात करूं तो आपको एक पता होगा जिसे बोलते हैं सापेक्ष विद्युतशीलता, उसे कहते हैं, उसे बोलते हैं अपसाइलन आर।
सापेक्ष विद्युतशीलता ये किसके बराबर होती है? अपसाइलन अपॉन अपसाइलन जीरो। तो ये जो अपसाइलन लिखा है ये तो किसी पदार्थ के लिए, ये अपसाइलन जीरो किसी एयर या निर्वात, निर्वात या वायु की विद्युतशीलता होती है, और इसकी वैल्यू मैंने यहाँ लिख रखी है जो फिक्स है, याद होना चाहिए, पूछा जाता है, 8.85 गुणा दस की घात माइनस बारह, और मात्रक बताइए क्या होगा, अभी अभी बता के आया हूँ, कौन सा, फैरड पर मीटर। तो 8.85 गुणा दस की घात माइनस बारह फैरड पर मीटर, ये है वायु की। अब अगर मैं कहूँ एयर के सर, इसकी पता है और किसी का सापेक्ष मान पता है तो आप अपसाइलन निकाल सकते हो। तो अपन इस अपसाइलन की जगह क्या पुट किया, अपसाइलन बराबर अपसाइलन जीरो अपसाइलन आर, ये लीजिए, ये अपना फॉर्मूला आ गया, सीधा सीधा फॉर्मूला आ गया, ये अपना आंसर। तो कभी भी समांतर प्लेट संधारित्र का फॉर्मूला क्वेश्चन बेस आएगा, उसमें क्या कहेगा, प्लेटों का क्षेत्रफल ये, दूरी ये, ये सब इतना, तो बताइए धारिता कितनी होगी। तो सीधे सीधे बड़े आसानी से अपन निकाल सकते हैं, बहुत सरल चीज है। कभी नाम भी नहीं दे किसी धारिता, किस किस capacitor की बात करें तो वो भी बाय डिफॉल्ट कौन सा होता है, पैरेलल प्लेट capacitor. ठीक है, चलें आगे। ओके, ये था पैरेलल प्लेट capacitor. नेक्स्ट चलते हैं अपन अगले पर। इस डायग्राम में मैंने <clears throat> इस, इस स्लाइड में मैंने बहुत सारे छोटे छोटे capacitor दिखाने की कोशिश करी। देखो भाई, विभिन्न प्रकार, कंस्ट्रक्शन वाइज अपन कहते हैं ना, प्रॉपर्टी वाइज बनाना हो तो गोलीय संधारित्र वो तो नहीं दिखाए मैंने, जो प्रैक्टिकली अपन इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर अगर आप इनमें गौर से देखें तो एक सिमेट्री आपको ये दिखेगी कि भाई ये देखो मैंने क्या बनाया है, इलेक्ट्रोलाइट, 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 सारे इलेक्ट्रोलाइट है विद्युत अपघट्य प्रकार के। विद्युत अपघट्य प्रकार के जो कैपेसिटेंस उनको आसानी से हाई रेंज में बना सकते हैं, और इसी वजह से इनको capacitor स्टार्ट इंडक्शन मोटर होती है ना, जिसमें 5 एचपी तक की मोटर को चला सकते हो, इंडस्ट्रीज में काम आती है, वहां पर यही वाले संधारित्र इस्तेमाल किए जाते हैं। ठीक है, इनका उपयोग एसी डीसी दोनों के लिए किया जा सकता है, ये भी इनकी अच्छे गुण हैं। अब इनको अलग अलग, जैसे एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम फेस पे बना दिया, ये जो बनाया गया इसे पीसीबी पर लगाया जाता है, ये जो बनाया गया ये वायर्ड है, यानी किसी सर्किट में अगर जोड़ना हो तो, और ये जो है ये सरफेस पर अगर कोई पॉइंट दे रखे हो, सरफेस वाला तो बड़ा आसानी से आपको पता होगा, जो हम जिसको अपन क्या बोलते हैं, सेल बोल देते हैं, पंखे का सेल खराब हो गया, अरे सेल थोड़ी है, वो capacitor है। पंखे का capacitor जो कि उसे स्टार्टिंग टॉर्क प्रोवाइड करने का काम करता है, उसके अगर आपने सरफेस देखी हो, पुराने जो बल्ब होल्डर आते थे, जो पुराने अपन कह सकते हैं पुराने नए क्या, बल्ब का जो पीछे का कैप आता है वो भी इसी तरह का होता है ना, सरफेस वाला, सरफेस माउंट वाला, तो जो किसी बैटन में या होल्डर में फिक्स हो उसी तरह का ये भी है। तो capacitor भी तो उसी में फिक्स किया जाता है घुमा के, तो ये आपके वो सरफेस माउंट वाला जो फैन वगैरह की मोटर में लगता है, ये सब इलेक्ट्रोलाइट के प्रकार है। इसी तरह से इसी शेप में ये भी देखिए, सरफेस माउंट पर ये रहा मोटर के लिए, मोटर के लिए जो ये प्लग उसमें जो अटैच हो जाते हैं ये capacitor. तो मैं डिफरेंट types ऑफ capacitor दिखाने की कोशिश की। ये नीचे अपन ने सिरेमिक भी एक काफ़ी इस्तेमाल किया जाता है, रेडियल सिरेमिक, सिरेमिक हो गया, सरफेस माउंट हो गया, ये पॉलिस्टर बेसिस हो गया, मेमोरी मेकअप हो गया, ट्रिमर टाइप हो गया। ये डिफरेंट types ऑफ capacitor अपन इंडस्ट्रीज में इस्तेमाल करते हैं वन बाय वन। इन सब की अपनी अपनी रेटिंग, जैसे एयर या पेपर capacitor जो वो कम रेटिंग के लिए, इलेक्ट्रोलाइट हाई रेटिंग के लिए, इस तरह से सबका अपना अपना रेंज होता है, कितने माइक्रो से कितने पीको तक इसे काम में लिया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़े। एक दूसरा टाइप जो मैं कह रहा था, टाइप्स की अगर बात चली रही है तो इनमें भी तो अपन बोलते हैं capacitor के जो टाइप है वो बनावट के आधार पे तो होते ही हैं।
मटेरियल के आधार पर भी होते हैं। ज़्यादातर पीसीबी माउंट जो है कौन से यूज़ करते हैं, सिरेमिक प्रकार के अपन काम में लेते हैं। और भी धीरे धीरे आप और एडवांसमेंट करें, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के क्षेत्र में तो और भी बड़े साइज कम और ज़्यादा रेटिंग पर capacitor उपयोग में लिए जा रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट। अब जो एक दूसरा इंपॉर्टेंट केस होता है जो जिस पे न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं, जिस पे क्वेश्चंस आते हैं, आजकल की परीक्षा में आप देख रहे हैं आईटीआई बेस पर भी, इवन डिप्लोमा डिग्री की बात क्या करूं, आईटीआई पर भी बहुत सारे आपकी क्वेश्चंस आते हैं, डेटाबेस न्यूमेरिकल्स प्रॉब्लम ज़्यादा आ रही है, जहां पर आपको कैलकुलेशन करनी पड़ी, गणना पड़नी पड़ी, तो उस पर अपने को थोड़ा काम करना है, मैथ्स पर भी अपने को क्वेश्चंस लगाने आने चाहिए। स्लाइड लास्ट में मैंने कुछ आपके लिए उदाहरण भी रखे हैं जिनको अपन सॉल्व करेंगे। अब देखिए ये क्या है भाई, किसी संधारित्र का संयोजन। अब इसमें क्या कहना चाह रहे हैं, देखो मैंने कहा मान लीजिए मेरे पास तीन capacitor हैं, क्या है तीन, C one, C two, C three. इन तीनों के मैंने कुछ combination बनाए, कैसे कैसे combination मतलब कैसे कैसे जोड़ सकते हैं। तो combination में सबसे पहले मैंने कहा सीरीज, सीरीज combination में क्या होता है, एक लाइन में जोड़ दें सबको, एक क्रम से अगर जोड़ दें, पहले की प्लेट से दूसरे का पहला सिरा करके, तो साफ पता चल रहा है अपने को ये वाला सीरीज combination होता है। हम ये जानते भी हैं, बता दूंगा मैं, सीरीज में गुण क्या होंगे बताओ। इन सबको अगर किसी विद्युत क्षेत्र या किसी सर्किट से जोड़ूं तो एक समान धारा प्रवाहित होती है, इसका मतलब आवेश इन सब पर समान जाएगा और वोल्टेज सबका अलग अलग होगा, जो निर्भर करेगा किसके अनुसार, इनकी धारिता क्या क्या है। तो ये तो सीरीज क्रम हो गया। पैरेलल में जोड़ूं तो इस तरह से जोड़ूंगा कि सबके सिरे एक जगह पे जुड़े हों, ताकि सबके समान वोल्टेज बराबर हो और सबका चार्ज अलग अलग हो। जैसे कि रेजिस्टेंस के समय अपन कहते हैं कि सब करंट अलग अलग लेंगे लेकिन सबके सापेक्ष पैरेलल में वोल्टेज बराबर हो, तो ये इनका समांतर क्रम संयोजन हो गया। अब मैंने कहा ये तीन थे, इन तीन को मिश्रित में भी तो जोड़ सकता हूं कि पहले दो को जोड़ दूं, पहले दो को जोड़ दूं पैरेलल में और फिर एक के साथ किसमें जोड़ दूं, सीरीज में। तो इसको अपन ने क्या बोला है, हमने कहा है ये है कि parallel combination in series with another capacitor, दो दो संधारित्रों का समांतर संयोजन किसी तीसरे के श्रेणी क्रम में। अब इनकी तुल्य धारिता कैसे निकाली जाती है, पहले इन दोनों की तुल्य निकाल लो, C2 और C3 का जो पैरेलल आया उसको फिर वन के साथ सॉल्व कर दो। मिक्स्ड कनेक्शन में दोनों तरह के गुण आपके काम में आएंगे। इसी तरह से एक और combination क्या बन सकता है, पहले जोड़ दूं सीरीज में दो में और फिर तीसरे के साथ उसको ब्रांच को पैरेलल में लगा दूं। तो मिक्स्ड में सीरीज इन पैरेलल या पैरेलल इन सीरीज, इस तरह से दो combination बनते हैं। तो कुल मिला के अपने पास चार तरह के संयोजन के प्रकार। मूल रूप से मिक्स्ड कोई अलग से पूछता भी नहीं है, क्वेश्चंस में आए तो सॉल्व कर दो। दो ही तरह की बात करते हैं अपन, सीरीज और पैरेलल। ठीक है, combination पे बड़े प्रश्न आते हैं, ये ध्यान रखिए। देखते हैं आगे अगली स्लाइड्स में, जहां पर यहाँ पर मैंने थोड़ा एक्सप्लेन किया है सीरीज और पैरेलल पे जो पूछे जाने वाली बातें होती हैं उनको मैंने यहाँ पे रखा है और थोड़ा सा एक्सप्लेन करके बताता भी हूँ। देखो भाई, अगर मुझे कोई पूछे सीरीज और पैरेलल की प्रॉपर्टी पे बात कर रहा है, सीरीज और पैरेलल की प्रॉपर्टी यानी गुण पर अगर कोई बात करे तो कैसे बताएंगे। गुण के अनुसार अगर बोलें तो श्रेणी क्रम से, जैसे समझना इसको, अगर कोई दो capacitor है और मैंने कहा वो दोनों ऐसे हैं, ठीक है, इन दोनों को अगर किसी सर्किट में जोड़ दूं तो आपसे ये कहता है कि C1 और C2 पर किसी भी वोल्टेज सोर्स से अगर आपने कनेक्ट किया है तो सबसे पहली चीज क्या होगी, इन पर आवेश समान जाएगा, ठीक है, इन पर आवेश समान होता है क्योंकि धारा समान बहती है। और दूसरी चीज ये, अगर आवेश समान है तो भी आपका फॉर्मूला क्या था बताया तो Q बराबर सी वी, यही था ना, Q बराबर सी वी। तो बताओ Q बराबर सी वन वी वन अगर होता तो वोल्टेज तो अलग अलग दिख रहे हैं ना, Q बटा सी वन, तो बताइए वोल्टेज अलग अलग जाएगा कि नहीं जाएगा? आप कहेंगे इस पर और इस पर दोनों पर वोल्टेज अलग अलग जाते हैं, इस पर जाता है वी वन, इस पर जाता है वी टू. तो सीरीज का गुण क्या कहता है कि वोल्टेज बंटता है, सीरीज में वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूट होता है। तो अपन क्या लिखते हैं, आप कहते हैं V बराबर V one plus V two, ऐसे लिख देते हैं। अब V बराबर V one plus V two में अगर मान रखूं तो मैंने कहा इसकी तुल्य परिपथ मान लेते हैं कि दोनों मिलकर बन जाते हैं सी एस, सीरीज की कुल धारिता सी एस, और ये अकेला capacitor किस पे लगा होता, एक वोल्टेज सोर्स जो होता वी। तो चार्ज तो तब भी क्यू ही लिखते अपन समान। तो अब किस तरह से सॉल्व करते, V बराबर किसके हो जाता बताओ, V बराबर अभी बताया मैंने Q बटा C, तो इस V की जगह क्या लिखता मैं, Q अपॉन सी एस, तुल्य धारिता। वी वन की जगह क्या लिखता, अलग लग जाता तो Q बटा सी वन, और इसकी जगह क्या था Q बटा सी टू, इस तरह से आता। तीनों चार्ज आपके सेम है, कट जाएंगे, तो एक बटा सी एस, एक बटा सी वन, एक बटा सी टू, इस तरह से सीरीज में अपने पास ये आंसर आ जाता। अब इस तरह, इस तरीके को डायरेक्टली सोचो, अब एग्जाम में अपन को याद ही रखते हैं वैसे तो इतना तो पता ही होता है कि तुल्य धारिता ये है। अब बताओ दो संधारित्र अगर इस तरह से जुड़े हों, मैं कहूँगा इसकी तुल्य मान कैसे आ जाएगी, एक बटा सी वन सी टू। अगर आगे हल करके दिखाऊं आपको तो एलसीएम कितना आ गया, सी वन सी टू, और ऊपर सी वन से डिवाइड करोगे तो ये बन जाएगा सी टू और ये बन जाएगा सी वन। तो कुल मिला के ये चीज़ याद रखते हैं अपन सीधे कि दो संधारित्र अगर समान श्रेणी क्रम में हो, देखो रेजिस्टेंस में सीरीज में सीधे जुड़ जाते थे, कोई टेंशन ही नहीं थी, यहाँ प्रतिरोध के उल्टा होता है। तो क्या लिखा जाता है, यहाँ पे आ जाता है सी वन सी टू बटा C one plus C two, दोनों का जोड़ बटा दोनों का गुणा बटा दोनों का जोड़, यही तरीका यूज करते हैं। अब मुझे अगर कोई पूछे कि ये बताओ सीरीज combination और पैरेलल combination में प्रॉपर्टी क्या आती है, आगे डिस्कस करूंगा अभी मैं कि धारिता बढ़ती है कि घटती है। अब दो चीजें अगर सीधे जुड़ती होती, दस और पांच पंद्रह होते तब तो दस और दस कितने हो जाते बीस। लेकिन यहां पर अगर ये दोनों समान होते, मान लो सी वन और सी टू सेम वैल्यू के होते, सी वन और सी टू बराबर होते किसी सी के, तो वैल्यू रखो जरा सी वन गुणा सी टू यानी सी गुणा C, C one plus C two यानी कि टू सी, इससे इसको काट दूं तो मेरे पास आंसर कितना आ रहा है सी बाई टू। इसका मतलब क्या हुआ, तुल्य धारिता आधी हो जाती है। इसका मतलब दोनों अगर 10-10 फैरेड के थे तो इनका तुल्य मान कितना निकल के आ रहा है, दोनों 10-10 फैरेड के थे तो इनका तुल्य मान कितना निकल के आ रहा है, आप कहेंगे तुल्य मान तो पांच ही आ रहा है भाई। तो इसका मतलब क्या हुआ कि तुल्य धारिता घटती है किसमें, श्रेणी क्रम। तो ये सब प्रॉपर्टीज हैं जो आपको आनी चाहिए, मैंने इधर लिख रखी है। देखो क्या होगा, आवेश समान, क्या होगा, वोल्टेज भिन्न भिन्न, लेकिन कब, जब धारिता अलग अलग हो। अगर आपका C भी सेम है Q भी सेम है तो वोल्टेज भी तो सेम हो जाएगा, चाहे सीरीज ही हो। 200 वोल्ट है तो 100 100 बढ़ जाएगा, लेकिन बराबर बटेगा। और तुल्य धारिता का फॉर्मूला ये कही दिया। और दो के लिए डायरेक्ट फॉर्मूला क्या बताया मैंने, सी वन गुणा सी टू बटा C one plus C two, direct लगा दो। तीन हो तो फिर वन अपॉन वन अपॉन करके सॉल्व कर दो।
अब समांतर क्रम संयोजन की बात करें, समांतर में पता है वोल्टेज तो बराबर होना है, तो दोनों के सापेक्ष वोल्टेज तो सेम गया। अब अपन कहते हैं दो चीजों का अगर वोल्टेज बराबर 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 है, आवेश दोनों पे अलग अलग, क्योंकि दोनों अलग अलग करंट लेंगे, कब लेंगे बताओ अलग अलग, जब उनकी धारिताएं अलग अलग हो। इसका मतलब ये दोनों असमान धारिता होने पर क्या करते हैं, अलग अलग आवेश लेते हैं। क्लियर? तो आप कहेंगे आवेश अलग अलग होगा जब धारिता अलग अलग होगा, अगर नहीं हो तो फिर सेम होगा। और तीसरा फॉर्मूला अपन ने कहा सीरीज रेजिस्टेंस की तरह यहाँ पर तुल्य धारिता सीधे जुड़ जाती C one plus C two. तो आपको साफ दिख रहा है यहाँ दस और दस कितने हो रहे थे, पांच, और यहाँ दस और दस होता तो कितना हो जाता, बोलिए बीस। इसका मतलब पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या हो रहा है, तुल्य धारिता बढ़ रही है और श्रेणी क्रम में क्या हो रही है, कम हो रही है। क्लियर? इस चीज को अपन देखिए आगे कुछ मैंने मिसलेनियस पॉइंट बना के लिखा है, समझिएगा इसको, विविध बिंदु में इस चीज को समझाया मैंने यहाँ पे किस तरह से। देखो फर्स्ट पॉइंट देखिए, ये अपना समरी है भाई, लास्ट में सीधे रिजल्ट अगर कभी पूछे तो कैसे बताएं। श्रेणी क्रम संयोजन की बात करें, सीरीज कॉम्बिनेशन की बात करें तो अपन कहते हैं किसी श्रेणी क्रम संयोजन में, श्रेणी क्रम संयोजन में अगर मेरे पास धारिताएं हैं तो आपने क्या लिखा देखो, एन समान धारिता वाले संधारित्र के लिए तुल्य धारिता इस संयोजन में घटती है। और यहां पर मैंने कहा है, यहां पर मैंने कहा है कि अगर यहां पर एन समान धारिता वाले संधारित्र जुड़े हों तो उनकी तुल्य धारिता बढ़ती है। दो अलग अलग रिजल्ट दिए। एक तो बात पीछे ही पड़ चुके थे कि दस और दस पांच कब हो रहा है सीरीज में, और दस और दस बीस कब हो रहा है पैरेलल में। तो पैरेलल में बढ़ता है, कोई चीज बढ़ना मतलब किसी संख्या से गुणा होना। तो देखो यहां से ऐसे भी याद रह जाएगा कि पैरेलल में देखो एक चीज क्या मिल रहा है, एन सी, एन गुणा सी हो जाता है, तीन धारिताएं थी तो तीन गुना, और यहां पर हो जाता है सी बटा एन, यानी क्या हो जाता है वन अपॉन एन। ठीक है, तो एक में संख्या घट रही है एक में बढ़ रही है। अगर आप चाहो तो मैं इसको करके बता दूंगा। देखिए अगर सीरीज में है तो बताओ कैसे तरीका था अपने पास, एक बटा सी निकालते थे अपन, एक बटा सी एस कैसे लिखते थे, एक बटा सी समान है ना सभी के सभी सी, तो एक बटा सी प्लस एक बटा सी प्लस एक बटा सी, ऐसे जोड़ते जाओ कितनी बार, एन बार, ऐसे कितनी बार, एन बार। अब मैंने ये चीज one by C one by C कितनी बार लिखा है, एन टाइम्स। तो मैं अगर ये कहूं इन सब में, इन सबको जोड़ूं तो ये एक बटा सी कितनी बार जोड़ा, एन बार जोड़ा। क्लियर? तो एक बटा सी एस बराबर क्या है निकल के, एक बटा सी एस बराबर एन बटा सी। तो बताओ सी एस की वैल्यू मुझे कोई पूछ ले, अब मुझे कोई सी एस की वैल्यू पूछ ले, सी एस कितना हुआ, तो क्या कहूंगा, सी एस किसके बराबर आएगा, उल्टा कर दो, दैट इज सी बटा एन। तो अपना आंसर ये तो लिखा है। तो बताओ अगर दस संधारित्र थे और दस बार जुड़े तो कितना हो जाएगा, दस बटा दस करके एक, यानी घट जाएगी मान। श्रेणी क्रम में तुल्य धारिता एक बटा एन गुना होकर यानी कि कम हो जाती है। जबकि समांतर क्रम में क्या होगा बताओ, समांतर में सीधे जुड़ते हैं तो आपने कहा एन संधारित्र है, तो कैसे लिखेंगे, सीपी बराबर सी, सी सबकी वैल्यू सी है, C plus C plus C plus, इस तरह से कितनी बार, एन बार। तो बताओ सब मिलकर कितनी बार जुड़ जाएंगे, अगर कोई पूछे तो आप कहेंगे कितनी बार जुड़ जाएंगे, एन सी बार, सी को कितनी बार, एन बार। तो दस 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 जोड़ के तीन बार कितना हो गया, तीस हो गया। तो तुल्य धारिता बढ़ती है और वहां पर क्या होती है, घटती है। उसी चीज को है एन गुने हो तो किस तरह से पूछा जाएगा, ये प्रश्न कई बार आता है, याद रखिएगा।
चलिए, ये थे कुछ विविध बिंदु में दो पॉइंट। अगली बात करते हैं, ये आपने देखा ही होगा, देखो स्टार डेल्टा अगर नहीं भी पढ़ा है और आपने रटा है तो अपन इसका एक ट्रिक, रटने वाली बात तो पता ही होनी चाहिए और सीधे कैसे ध्यान रखें, करते कैसे तरीके से वो भी समझा देता हूँ। स्टार डेल्टा रूपांतरण पे अपन अलग से कभी वीडियो बनाएंगे जिसमें अच्छे से पढ़ेंगे। यहाँ मैं बेसिक चीज बता रहा हूँ। स्टार डेल्टा रूपांतरण क्या कहता है? ये कहता है कि मान लीजिए तीन capacitor किस में जुड़े हैं, ये कौन सा क्रम दिख रहा है अपने को, स्टार, और ये तीनों capacitor जो स्टार में जुड़े हैं, जस्ट मिनट, ये तीनों capacitor जो स्टार में जुड़े हैं, इधर किस में जुड़े थे, स्टार में, और ये तीनों capacitor जो किस में जुड़े हैं, डेल्टा में। तो आपने कहा स्टार से डेल्टा, डेल्टा से स्टार रूपांतरित किया जा सकता है। ठीक है, पहली चीज तो कि ये दोनों एक दूसरे के तुल्य परिपथ ऐसा कहेंगे। अगर इधर इनकी वैल्यू सी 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 थी तो यहाँ इन तीनों ब्रांच में इसका मान समान नहीं रहेगा, भी बदल जाएगा, C dash C dash C dash. तो अगर आपने रटा हुआ है तो आपको पक्का पता होगा कि किसी भी परिपथ में स्टार से डेल्टा रूपांतरण करते हैं तो आर एल सी के मान कैसे लिखे जाते हैं, एक सीधा सा तरीका बताया जाता है वहां पे। रटने का तरीका मैं पहले बता देता हूँ। रेजिस्टेंस जो होता है उसके लिए बस एक लाइन याद कर लेना कि डेल्टा में, कि डेल्टा कनेक्शन में रेजिस्टेंस जो होता है वो हाई होता है, उच्च होता है, डेल्टा में रेजिस्टेंस बढ़ता है। तो कभी स्टार से डेल्टा जाऊंगा तो रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा, तो बढ़ता है यहाँ पे कैसे, तीन के फैक्टर से तीन गुना हो जाता है, ये एक बटा तीन गुना हो जाता है। तो रेजिस्टेंस अगर बढ़ता है डेल्टा में तो बताओ इंडक्टर अगर जाऊंगा, अगर प्रेरक की बात करूं तो इसके लिए भी बढ़ेगा, यानी ये भी क्या होगा, आप कहेंगे इसका भी मान क्या होगा, भी बढ़ जाएगा, ये भी बढ़ेगा। लेकिन capacitor के तो सारे फॉर्मूले उल्टे होते हैं, तो इसका मान क्या होगा, कम होगा। तो जब बात की जाती है संधारित्र की तो आप कहते हैं ये क्या होगा, कम। तो अगर बढ़ते थे तो यहाँ पर कितने हो जाते थे, तीन गुना, ये कितना होता, तीन गुना, ये कम कैसे होगा, जब कितना हो जाए, एक बटा तीन गुना। यही है ना, उल्टे फॉर्मूले लगते हैं सीरीज पैरेलल के इसलिए। तो मुझे तो ये बताओ, अगर इसकी वैल्यू है सी, तो अगर आपको कोई चीज इधर डेल्टा में जाने पर कम करनी है और एक तिहाई करनी है तो बताइए आंसर क्या आएगा, बोलो फटाफट से आंसर क्या आएगा। आंसर आएगा सी डैश की वैल्यू सी बटा तीन आनी चाहिए भाई, समझ गए ना, सी डैश कितना आना चाहिए, सी बटा तीन, यानी डेल्टा में धारिता घटती है, इस आधार पे आंसर क्या आना चाहिए, सी बाई थ्री आना चाहिए। ये तो हुआ रटाफिकेशन। अब अगर अपन कॉन्सेप्ट पे बात करें, अगर हम किस पे, सिद्धांत पे बात करें कि कैसे होता है, तो इसका मतलब यह है किसी भी तुल्य परिपथ में एक बेसिक सी, एक बेसिक सा लॉ है कि कोई भी दो टर्मिनल के बीच का तुल्य मान समान रहता है, चाहे वो स्टार में हो या डेल्टा में, रेजिस्टेंस हो या capacitor हो। तो इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब ये है, वापस से देखिए, आंसर तो पता ही सी बाई थ्री लाना है, कैसे लाना है वो समझते हैं। ये कहता है कि कोई भी दो टर्मिनल, इसके और इसके बीच की बात करें, ये मान लीजिए वन और ये टू है, ठीक है, वन और टू के बीच में, और इधर भी कौन है, ये रहा वन और टू, इनके बीच की तुल्य धारिता समान रहनी चाहिए, किसमें, स्टार में भी और डेल्टा में। अब जरा समझना अच्छे से, अगर मैं सबसे पहले इसको रफ कर रहा हूं भी मैं, इधर देखिए, अब अगर मैं बोलूं कि मुझे एक और दो के बीच में, मैं कहूँगा सी वन टू किसके लिए स्टार बराबर आना चाहिए, सी वन टू किसके लिए डेल्टा, दोनों का तुल्य मान समान आना चाहिए, ठीक है। अब वन और टू के बीच में चेक करिए, ये वन और टू के बीच में अगर यहाँ से देखें, चेक कैसे करते हैं, कोई एक सोर्स लगा देते हैं, कोई बैटरी लगा दी, कोई सोर्स लगा दी। वन और टू के सापेक्ष जब देखेंगे तो यहाँ से कोई करंट आएगी, वो सीधा इधर ही चली जाएगी ना भाई। ये ब्रांच तो ओपन सर्किट पड़ी, तो इस ब्रांच का तो कोई मतलब ही नहीं है स्टार में। तो आप कहते हैं इसके और इसके बीच में ये केवल दो संधारित्र हैं, सी और सी, और साफ दिख रहा है दोनों किस में जुड़े हैं, सीरीज में जुड़े हैं, और सीरीज में तुल्य धारिता आधी हो जाती है, पता है ना अपने को, सी और सी हो तो कितना आ जाता है, सी बाई टू। तो मेरा यहाँ पे जवाब क्या लिखूंगा, स्टार कनेक्शन में तुल्य धारिता सी बाई टू। अब आ जाओ डेल्टा में। अगर डेल्टा में भी मैं ऐसे ही कहता कि इस तरफ दोनों के सापेक्ष एक सोर्स लगा के देखा कैसे काम करेगा, तो आपने कहा यहां से स्टार्ट किया अगर मैंने, ये मैं सिंपल क्या कनेक्ट कर रहा हूं, सोर्स कनेक्ट कर रहा हूं, इसके सापेक्ष एक सोर्स लगा दूं तो क्या होता है। अब जरा देखो करंट इधर भी जाती है इधर भी जाती है, दोनों तरफ जाती है क्योंकि आगे सर्किट है, और जो इधर से जाती है वो तो सीधे ही आ जाएगी। तो इन दोनों में बताइए करंट समान है, अगर इन दोनों में करंट समान है तो बताओ दोनों की करंट सेम अगर हो तो किस में कहलाते हैं, सीरीज में। अब मुझे बताओ ये दोनों सी डैश सी डैश किस में है, सीरीज में, इनका श्रेणीक्रम संयोजन का तुल्य वैल्यू कितना हो जाएगा, सी डैश बटा दो। ये इन दोनों की बात करी मैंने ऊपर वालों की, ये सी डैश बाई टू इस सी डैश के साथ किसमें है, पैरेलल में, तो ये तो जुड़ जाएंगे ना सीधे, तो यहां पर क्या आएगा, C dash by two plus C. अब जरा बताओ फिर से लिखता हूं, सी बाई टू किसके बराबर है, ये वन और हाफ कितना हो गया, तीन बटा दो सी डैश, ये दो से दो कैंसिल कर दो, तो जरा बताओ सी डैश निकालना था, आंसर कितना आ रहा है, सी बटा तीन। क्या हुआ भाई, वही आंसर आया कि नहीं आया? तो कोई रटने की जरूरत नहीं है, एक लॉजिक याद रखिए, सारे प्रश्न होंगे, किन्हीं भी दो बिंदुओं के बीच में तुल्य प्रतिरोध, तुल्य प्रतिघात या इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस समान रहती है यदि वो दोनों दोनों सर्किट एक दूसरे के इक्विवेलेंट है, तुल्य हैं। तो स्टार डेल्टा के बीच में तीन लाइन बनाने का मतलब ही क्या था कि दोनों एक दूसरे के तुल्य हैं, तो अपन इस तरह से मान ज्ञात कर सकते हैं। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आई सबके? चलिए, तो रिजल्ट अपने को अब क्लियर है ना, क्या आंसर दूंगा मैं? अगर मुझे कोई यहाँ पे सी डैश पूछ ले, तो मुझे यहाँ पे कोई सी डैश पूछ ले तो मैं क्या जवाब दूंगा बताओ? मैं उसे जवाब दूंगा कि इस सी डैश का मान किसके बराबर होगा, सी बाई थ्री के बराबर। अगर ये अब नाइन माइक्रोफेरेड होता तो ये थ्री माइक्रोफेरेड हो जाता। ठीक, अब नीचे एक चीज और लिखी, वो भी देख लो, संग्रहित ऊर्जा। अभी अभी बात कर रहे थे अपन, प्लेटों पर जब आवेश आता है तो क्या बनता है, विद्युत क्षेत्र। हाँ भाई बताओ, ये दो प्लेटें आई, ठीक है, अपन ने जब इन्हें जोड़ा किसी इलेक्ट्रिक सर्किट में, ये प्लस क्यू, ये माइनस क्यू, इनके बीच में एक विद्युत क्षेत्र बना। इस विद्युत क्षेत्र का अगर मैं कहूं, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अगर, या इस, इस विद्युत क्षेत्र के कारण अब इसमें एक ऊर्जा संग्रहित होती है, और वो ऊर्जा किसके बराबर होती है, अभी बोला अपन ने, हाफ सी वी स्क्वायर. इसका फॉर्मूला क्या होता है? एक बटा दो सी वी स्क्वायर. क्या आ गया अभी? हाफ सी वी स्क्वायर. तो आप कहेंगे ये ऊर्जा किस रूप में होती है, ये कई बार पूछता है, तो आप कहेंगे विद्युत क्षेत्र के रूप में। जबकि ये चीज अगर कॉइल में होती है तो किसमें होती? चुंबकीय क्षेत्र के रूप में, ये ध्यान रखना है। अब इसको देखो, विद्युत क्षेत्र वाले को, इस फॉर्मूले को कई तरह से लिख सकते हैं। देखो मैं तीनों बता देता हूँ। एक बटा दो सी वी स्क्वायर तो दिख ही रहा है, अगर फिर देखें तो एक बटा दो के साथ सी वी गुणा वी लिख दूं अगर इसको, तो जरा बताओ capacitor के लिए क्या, क्या चीज याद करते हो? क्यू बराबर सी वी. क्या होता है? Q equal to C V. तो यही फॉर्मूला क्या हो जाएगा? तो अगर कभी आपसे पूछ ले कि एनर्जी होती है एक बटा दो क्यू गुणा वी, तो वो भी सही है ना, वो भी सही है। अब Q बराबर सी वी से अगर V का मान बताओ, यहां से V का मान किसके बराबर होगा? Q अपॉन C। अगर मैं इसमें फिर पुट कर दूं एक बटा दो Q तो था ही, और ये Q बटा C भी पुट कर दूं, तो बताइए फिर फॉर्मूला मेरा क्या आ गया? That is Q square upon two C. तो अगर मैं गौर से कहूं और आपको बोलूं, बोलिए क्या क्या फॉर्मूले हैं, तो आप कहेंगे हाफ सी वी स्क्वायर, एक बटा दो क्यू वी या Q square upon two C. ये तीनों ही किसको व्यक्त करते हैं? आप कहेंगे स्टोर्ड एनर्जी को, capacitor में संग्रहित ऊर्जा को। क्लियर है? आगे बढ़े, चलिए। तो ये था अपना कुछ मिसलेनियस इंपॉर्टेंट टॉपिक जो अपन ने यहाँ पे स्टडी की। आगे देखिए नेक्स्ट, ये एक मैंने ग्राफ लिया ताकि थोड़ा सा पता चले अपने को चार्ज डिस्चार्ज कैसे हो रहा है। एक capacitor कभी भी सीधा नहीं हो जाता है, आपने दिया और ये लो हंड्रेड परसेंट चार्ज नहीं, ये थोड़ा सा उसका ट्रांजिएंट बिहेवियर या क्षणिक व्यवहार दिखाता है। कोई भी संधारित्र या कोई भी इंडक्टर, कोई भी चार्जिंग डिवाइस जो है वो कभी भी क्षणिक रूप से न तो आवेशित होता है ना क्षणिक रूप से निरावेशित होता है, हमेशा एक समय लेता है प्रॉपर। और ये जो आवेशन या निरावेशन इसका होता है, चार्जिंग या डिस्चार्जिंग जो capacitor इंडक्टर का होता है, वो हमेशा कैसा होगा? एक्सपोनेंशियल। याद रखना ये शब्द कैसा होता है। ये जो ग्राफ बनते हैं ना, ये कभी भी, ये कभी भी ग्राफ कैसे नहीं होंगे। कोई पूछे तो उसे ध्यान, ध्यान से बताइएगा कि कभी भी कोई पूछे किस तरह से बढ़ता घटता है, तो ये कभी भी इस तरह न बढ़ेंगे न इस तरह घटेंगे, न तो स्ट्रेट लाइन बढ़ते हैं ना घटते हैं। ये हमेशा कैसे होते हैं? ये होते हैं चर घातांकी। अगर वृद्धि हो रही है तो ऐसे, और अगर, अगर कम होंगे तो, तो यहाँ से मैक्सिमम वैल्यू इसे क्या होंगे, कम भी इसी तरह से होंगे। यानी आप कहेंगे जो चार्जिंग है उसी तरह का उसका डिस्चार्जिंग भी होगा, एकदम से नहीं हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। इसे बोलते हैं ये चार्जिंग या डिस्चार्जिंग। जैसे अपन ने यहाँ पे चार्जिंग दिखाया तो आप कहेंगे चार्जिंग किस तरह की, आप कहते हैं ये होती है, इसे बोलते हैं चर घातांकीय। किस तरह की? चर घातांकीय, एक्सपोनेंशियल, ई की घात में होती है, मतलब ई की पावर, ई की पावर में कोई फॉर्मूला आएगा जिससे होगा। ये दिख रहा है ना, ई की घात में टी बटा आर सी, तो किस रूप में? चर घातांक के रूप में। तो मैंने समझने के लिए आपको एक स्लाइड दिखा दी है कि भाई अगर यहाँ पर आपके पास टाइम है और यहाँ पर अगर वोल्टेज है, तो आप कहते हैं capacitor कितनी रेट से चार्ज हो रहा है उसको दिखाना है। तो आप कहते हैं capacitor जो है, एक capacitor का गुण और होता है भाई कि ये अपनी प्लेटों के सापेक्ष हमेशा वोल्टेज परिवर्तन का विरोध करता है। क्यों भाई? देखो मैं इसको भी बताता हूँ। Q बराबर क्या होता है? CV।
ठीक है, दोनों पक्षों का अवकलन करें तो डी क्यू बटा डी टी किसके बराबर आ जाएगा बोलो, ये आएगा सी डी वी बटा डी टी। डी क्यू बटा डी टी क्या कहलाता है, आई। तो आई बराबर C D V by D T. तो आप दिख रहा है कि करंट जो है वो C D V by D T यानी वोल्टेज परिवर्तन, और capacitor हमेशा अपनी प्लेटों के सापेक्ष वोल्टेज परिवर्तन का विरोध करेगा। इसी गुण के कारण ये क्या करता है, एकदम से चार्ज या डिस्चार्ज नहीं होता। तो ये जो ग्राफ अपने को मिल रहा है ये इसका एक्सपोनेंशियल ग्राफ कहलाएगा। अब आप कहते हैं जीरो से अपने अधिकतम मान तक पहुंचने में इसको जो टाइम लगता है वो लगभग आप कह सकते हैं अनंत पे जाके पहुंचता है, लेकिन वो अनंत पांच गुने समय नियतांक के बराबर आ जाता है। अब ये समय नियतांक क्या है, छोटी सी बात बता देता हूँ। समय नियतांक यहाँ पे टी कहलाता है आर सी के बराबर, यानी परिपथ के अवयवों पर निर्भर करता है, आर इंटू सी। समय, यह वह समय होता है जिसमें यह बोला जाता है कि चार्जिंग के दौरान अपने अधिकतम मान का कब वो 63% गेन कर लेगा, या अपन कह सकते हैं डिस्चार्जिंग के दौरान कब वो अपने मान का 37% तक कम हो जाएगा। इस तरह से दोनों ही बातों से बोला जाता है। आगे जब पढ़ेंगे अपन पूरे सर्किट के एनालिसिस में तब इनको डिस्कस करेंगे ट्रांजिएंट वगैरह के समय। अभी अपन सिंपल कह सकते हैं चर घातांक ये शब्द याद रखना है। समय नियतांक आर गुणा सी होता है, तो आर गुणा सी की इकाई पूछ ले तो क्या होगी, सेकंड होगी भी, जिसमें समय होता है। ठीक, तो ये था अपना एक्सपोनेंशियल राइज या डीके। आगे देखिए, आगे मैंने कुछ उदाहरण दिए इस क्लास में ताकि अब तक जितना पढ़ा कि आप समझ में आया कि नहीं। तो ये वाला डायग्राम तो बड़ा फेमस है अभी, और व्हीटस्टोन ब्रिज अगर आपने देख लिया होगा, व्हीटस्टोन ब्रिज पर भी एक लेक्चर बनाएंगे जिसमें अपन इस चीज को समझ सकते हैं अच्छे से। व्हीटस्टोन ब्रिज के गुणों को अगर आपको पता हो तो ये जैसे ही डायग्राम दिखता है हमें हमेशा व्हीटस्टोन ध्यान में आएगा। कैसे भाई, ये जो पॉइंट्स आपको दिख रहे हैं इस डायग्राम में, जो बीच में जंक्शन दिख रहे हैं उनको देखो। अगर मैं कहूं कि ये 10 और 10 किस में ना सीरीज पैरेलल कुछ समझ नहीं आता है, तो आपके पास कुछ अलग पॉइंट जो दिख रहे हैं उनको कुछ नाम दे देते हैं अपन यहाँ। इसे 1, इसे 2, इसे 3 और इसे 4 अगर दे दूं, और मैं कहूँ इस सर्किट को दोबारा से बनाते हैं तो एक ए नंबर पॉइंट से चलना स्टार्ट करते हैं। हमने कहा ए से बने, किस पे पहुंचे, 1 पर। 1 से अपन गए किस पे, 3 पर, कितना, 10 फेरेड। तो आपने कहा 1 से अपन गए किस पे, ये लीजिए 3 पे, कितना है भाई, 10 फेरेड। ठीक, उसके बाद 1 से अपन 2 पे भी गए, ये बना दिया, 2 पे गए वो भी 10 फेरेड। तो आपने कहा यहाँ कहीं 2 है, तो ये लीजिए इस पे भी गए, ये कितना था, ये भी 10 फेरेड। ओके, अब देखा तो 2 और 3 के बीच में भी कितना जुड़ा है, 10 फेरेड। तो यहाँ पर भी एक धारिता है, आपने कहा ये लीजिए यहाँ पर भी कनेक्टेड है 10 फेरेड। आगे देखा तो 3 से 4 कितना है, 10 फेरेड। ये 3 से 4 एक capacitor जो है वो 10 फेरेड, और 4 और 2 भी आपस में जुड़े हैं 10 से, तो आपने कहा ये लो। अब जैसे ही अपन इस डायग्राम को देखते हैं आपको पक्का कुछ ना कुछ तो ध्यान में आता ही है ना। 4 नंबर आगे किससे जुड़ा है, बी से। तो गौर से देखा तो ये डायग्राम तो एक ब्रिज बन गया, ये तो एक क्या बन गया, ब्रिज बन गया। और इस डायग्राम से इस बने ब्रिज में अगर अपन देखें तो किसी भी इंडक्टर का, capacitor का क्या होता है, प्रतिघात होता है। जैसे परिपथ में वहां प्रतिरोध होता था। अगर अपन यहाँ पे देखें तो इस this into this, this into this, इनका इंपिडेंस समान आ रहा है गुणा करने पर, यानी ये ब्रिज कैसा है, संतुलित है। और एक संतुलित ब्रिज में हमेशा कभी भी इस बीच वाली ब्रांच में करंट नहीं बहती है। तो ये प्रतिरोध अगर होता तो भी, capacitor अगर है तो भी, तो इस ब्रांच में कुछ भी नहीं जाना। इसका मतलब ये क्या हो गया, हट गया सर्किट से। जैसे ही हटा जैसे ही हटा ये 10 और 10 किसमें आ गया? सीरीज, 10 और 10 सीरीज में कितना? आधा हो गया, मतलब 5। ये 10 और 10 सीरीज में कितना आ गया? 5। तो बताइए 5 और 5 किसमें आ गए? समांतर क्रम में, तो कितना मान देंगे? 5 और 5 समांतर में होते तो सीधे जुड़ जाते हैं, 5 प्लस 5 तो आंसर कितना आया? 10। तो आप कह सकते हैं इसका जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा है? आप कहेंगे 10 फेरेड। कैसे निकाला? इन दोनों का ऊपर श्रेणी क्रम, श्रेणी क्रम कितना हो गया? 5 फेरेड। इन दोनों का श्रेणी क्रम ये भी कितना हो गया? 5 फेरेड। दोनों आपस में किसमें पैरेलल सीधे जुड़ जाएंगे, आंसर कितना हो जाएगा? 10 फेरेड। तो आसान सा क्वेश्चन है, ब्रिज को भी पढ़ा दिया और साथ में capacitor के सीरीज पैरेलल की भी बात कर ली। आगे देखें, अगला क्वेश्चन एक और है, ये देखिए, ये एक मैंने बेसिक सा न्यूमेरिकल बनाया है, समझने की कोशिश करो। फॉर्मूला बेस अगर क्वेश्चन आए तो कैसे सॉल्व करें, इसको सीखते हैं। चलो यहाँ पे इसने बोला है दो संधारित्र जिनकी धारिताएं 3 माइक्रोफैरेड और 5 माइक्रोफैरेड। तो अपन क्या कहेंगे, सबसे पहले आप एक capacitor बना लें इस तरह से, दो संधारित्र हैं, ये लो, एक है C1 दूसरा है C2, एक की है 3, इसकी वैल्यू मान लेता हूँ मैं C1 है और ये C2 है, ये है। इन्हें श्रेणी क्रम में जोड़कर 40 वोल्ट की सप्लाई दी जाए। इन्हें श्रेणी क्रम में जोड़ दिया और 40 वोल्ट के वोल्टेज से V बराबर 40 वोल्ट पर जोड़ दिया। तो आपसे पूछते हैं इनकी तुल्य धारिता। तो सबसे पहले तो दोनों सीरीज में अगर हैं तो इनकी तुल्य धारिता किसके बराबर होती है, याद करो C1 C2 बटा C1 plus C2, यही फॉर्मूला बताया था, इसको हल कर सकते हो। दे रखे हैं दोनों माइक्रोफैरेड में कितना हो जाएगा, तीन गुणा पाँच बटा तीन प्लस पाँच, माइक्रोफैरेड ही कट जाएगा तो यूनिट वही आने वाली है। कितना हो गया, पंद्रह बटा पंद्रह बटा आठ माइक्रोफैरेड। ये तो आ गई तुल्य धारिता, पहला आंसर आ गया। इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस पूछी थी, निकाल दी तुल्य धारिता। फिर कहता है कि ये बताइए इसमें संग्रहित ऊर्जा भी कितनी है। अब आपसे क्या पूछ रहे हैं, ऊर्जा भी पूछ रहे हैं। आप जानते हैं ऊर्जा यानी कि एनर्जी जो है वो किसके बराबर होती है, हाफ सी वी स्क्वायर. अब सी में कौन सा सी आएगा, तुल्य आएगा ना, सी एस आएगा। अब इसको सॉल्व कर दो तो आप कहेंगे एक बटा दो सी एस की वैल्यू कितनी है, आपने कहा पंद्रह बटा आठ, किसमें है, माइक्रोफैरेड। तो बताओ पंद्रह बटा आठ के साथ क्या लगेगा, माइनस छः। वी स्क्वायर वोल्टेज कितना चालीस, तो आप कहेंगे ये कैसे लिखेंगे, आप कहेंगे गुणा चालीस का स्क्वायर। ये लो भाई हो गया। अब इसको जरा हल कर लो, आंसर आ जाएगा। क्या आ रहा है, वन बाई टू, ये आपके पास सिक्सटीन हो गया, ये कितना हो गया है एक बटा सोलह। और गौर से अगर देखो तो ये कितना है, सॉरी मैं इसको सीधे बताता हूँ, एक बटा दो गुणा पंद्रह बटा आठ गुणा दस की घात माइनस छः और चालीस का स्क्वायर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सोलह सौ, ठीक है। तो देखो आठ दूनी सोलह, सोलह से सोलह कैंसिल, ठीक है, दो जीरो यहाँ पे, यहाँ माइनस छः तो माइनस का चार आ गया, तो ये आता है पंद्रह गुणा दस की घात माइनस चार, पंद्रह गुणा दस की घात माइनस चार। और अगर पॉइंट में हटा दें तो हज़ार दस हज़ार से भाग दे दो, point zero zero one five और किस में आ गया जूल। ऊर्जा है ना तो किस में हो जाएगी, जूल में। ये अपना आंसर आ गया। तो बेसिक क्वेश्चन है भाई, कुछ नहीं, फॉर्मूला बेस इक्विवेलेंट निकाला और फिर फॉर्मूला लगा के वैल्यू निकाल दी, कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
ये मैंने रिवीजन के लिए डाल दिया, अभी अभी पढ़ा क्या था ना थोड़ा सा, इस पे देखते सीधे जवाब दे सकते हैं क्या अपन। ये तीनों आपसे पूछ रहा है अगर ये था तो इस सी का मान क्या होगा। पहले देखा तो एक जैसे दिख रहे हैं, तीनों ब्रांच समान है। ये किसमें दिख रहा है अभी, इधर वाला बताओ, ये किसमें दिख रहा है, ये किसमें जुड़े हैं, डेल्टा में। ये किसमें जुड़े हैं, डेल्टा में। और ये किसमें जुड़े हैं, आप कहेंगे स्टार में। पहले तो सीधा सीधा लॉजिक, अब पढ़ चुके हैं तो लॉजिक याद करो। कैसे याद करूंगा ऑब्जेक्टिव में, सीधा प्रश्न आ जाए तो मेथड थोड़ी लगाऊंगा। मैंने क्या बताया था, मैंने बताया था डेल्टा में रेजिस्टेंस और इंडक्टेंस ये दोनों तो सेम ही होते हैं, और अगला है capacitor, आर और एल। डेल्टा में रेजिस्टेंस हाई होता है, ठीक है, तो बताओ डेल्टा में कैपेसिटेंस क्या होता है, लो होता है। यानी कि डेल्टा कनेक्शन में जो ब्रांच है उसमें आर और एल तो अधिक मान के होंगे और capacitor कम का होगा। अब जैसे ये देखा तो अब प्रश्न पे आओ, डेल्टा तो दे रखा है, ये रहा डेल्टा तो दिया है, स्टार पूछा है, डेल्टा में कैपेसिटेंस लो होता है, क्या होता है, लो। तो मैं कहूंगा ये जो तीन फेरेड दिख रखा है ना मेरे को, ये वैल्यू क्या है, लो। इसका मतलब स्टार में जाऊंगा तो क्या हो जाने की वैल्यू बढ़नी चाहिए, तभी तो लो कहलाएगा। स्टार में अगर वैल्यू बढ़नी चाहिए तो बताइए बढ़ती किस फैक्टर से, तीन। तो अपन सीधा जवाब दे सकते हैं ना कि सी बराबर किसके हो जाएगा, three times of three times of previous, तो तीन गुणा तीन फेरेड, तो अपना आंसर कितना आ गया, नाइन फेरेड। ये लीजिए अपना आंसर आ गया। तो उल्टा होता तो स्टार में नाइन फेरेड पूछता तो अपन कहते हैं स्टार में नाइन फेरेड, डेल्टा में धारिता घटती है तो तीन से भाग दे के तीन आंसर आ जाता। तो इस तरह से स्टार डेल्टा कन्वर्जन पे भी ये प्रश्न खूब बनते हैं, ठीक है। तो it is all about today's class. आज के क्लास में अपन ने संधारित्र, उनका संयोजन और उनके बेसिक छोटे छोटे प्रकार, छोटी छोटी टर्म, एनर्जी हो गया, चार्ज हो गया, वोल्टेज हो गया, किस नियम से आया, प्रकार कौन कौन से, कहाँ कहाँ इस्तेमाल करते हैं, कितने टाइप्स के हो सकते हैं, और बेसिक समांतर प्लेट संधारित्र का एक तरीका क्या कहता है, इसके ऊपर क्लास थी। होपफुली आपको पसंद आया होगा, ठीक है। तो ऐसे ही और भी इंफॉर्मेटिव और बेसिक वीडियोस के लिए अपन इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। चलिए, मैं जोगेंद्र सिंह शेखावत, आज की क्लास यहीं तक, कल किसी दूसरे वीडियो में मिलते हैं दूसरे टॉपिक के साथ। Thank you so much, thank you.